हाँ बच्चों पीवाईक्यू के नेक्स्ट सीरीज में एक सवाल और आपके सामने लिखा हुआ अच्छा सवाल है। ऐसे सवाल कभी कभी देखे गए हैं, जेईई एडवांस में एक बार देखा गया, बाकी jee mains में भी मैं एक ही बार देखा हूँ ऐसा सवाल। इसको डबल लाइबनिज का सवाल बोलते हैं। सवाल को मैं थोड़ा सा यहाँ पे सही कर दूँ, ये जो लिखा हुआ ना, ये एफ डैश जीरो बराबर फोर है। एफ डैश जीरो कितना दिया हुआ है सवाल में, आपको दिख नहीं रहा होगा, ये फोर दिया हुआ है यहाँ पे, है ना। एफ जीरो नहीं है, एफ डैश जीरो फोर है। तो ये डबल लाइबनिज का सवाल है। डबल लाइबनिज होता क्या है पहले ये समझ लेते हैं। एक और काम कर लो, उसके बाद डबल लाइबनिज समझ लेंगे। सबसे पहले तो क्या करो, put x is to zero. इससे क्या होगा, यहाँ जीरो है और यहाँ पे जीरो रख दी है, तो जीरो से जीरो इंटीग्रेशन जीरो हो जाएगा। सही है, देख लो भैया, जीरो से जीरो इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा रे, जीरो। ये बन जाएगा तुम्हारा क्या, एफ जीरो। और ये पूरा एक्स की वैल्यू जैसे ही जीरो पुट करो पूरा इंटीग्रेशन गायब हो जाएगा। और ई पे पावर जीरो और यहाँ भी ई पे पावर जीरो, ये हो जाएगा वन वन टू और कॉस जीरो वन, इधर जीरो, तो एफ जीरो आपको मिल जाएगा टू, ये काम देगा। एफ जीरो टू है और एफ डैश जीरो कितना है सर, ये फोर है। ये दोनों को थोड़ा रख लिया। अब क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले मैं आपको डबल लाइबनिज समझा दूँ। डबल लाइबनिज क्या होता है, सुनिए ध्यान से, आ, डरिए मत, डबल लाइबनिज से क्वेश्चन तुरंत सरेंडर कर देगा। डबल लाइबनिज होता है, सुनना ध्यान से, कभी भी मान लो कि फंक्शन आपका ऐसा लिखा हुआ, सिंगल लाइबनिज आपको मैं बहुत सारे वीडियो में बताया हूँ, यह है डबल लाइबनिज। डबल लाइबनिज क्या बोलता है कि मान लो लिमिट वेरिएबल है फाइव एक्स से कहाँ तक है, जी एक्स तक, और सिंगल लाइन लाइबनिज में मैं यहाँ पे एफ टी डी टी लिखता था सिर्फ, लेकिन डबल लाइबनिज में अंदर जो फंक्शन होगा एक्स और टी दोनों का होगा। बोलो भाई साहब, इंटीग्रेशन टी के रिस्पेक्ट में मैं सिंगल लाइबनिज जहां जहां आपको बताया हूं वहां पे सिर्फ यहाँ पे टी लिखता था, सही है? हाँ सर। अब इसका करना हो D by D x, इसमें कुछ नहीं है। आप क्या कीजिए, अंदर घुसिए इंटीग्रल के, पहले तो इंटीग्रल में कुछ चेंज नहीं करना है, फाइव एक्स और जी एक्स लिख लीजिए, और अंदर में क्या करो, जो फंक्शन दिख रहा है ना इसको डिफ्रेंशिएट कर दो एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियली, डिफ्रेंशिएशन ऑफ एफ है ना, एफ एक्स कॉमा टी किसके रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में। कभी भी ऐसा लिखा हुआ मिले ना डेवा वाई बाई डेवा एक्स, इसका मतलब होता है differentiation of y with respect to x, और बाकी चीज कांस्टेंट रहेंगे, अदर वेरिएबल्स आर क्या, कॉन्स्टेंट्स। एक्स के अलावे जो दूसरे वेरिएबल रहेंगे वो सब कांस्टेंट माने जाएंगे, सही है? हाँ सर। ये डेवा वाई डेवा एक्स का मतलब होता है डेवा वाई बाई क्या, डेवा एक्स। तो अंदर में डरो मत, डरो मत, डरो मत, समझो, अच्छा चीज है, समझो, डरो मत, कुछ नहीं करना है। अंदर में जाके इसको ना एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन कर देना है।
और बाकी चीज कांस्टेंट। इसका मतलब कुछ भी नहीं है, इसका मतलब आप डरिए मत, ये लिखने का तरीका है डेबा डेबा, फिजिक्स में देखे होंगे। इसका मतलब क्या होता है, डिफ्रेंशिएट होल फंक्शन, समझ लो, शब्दों से अच्छा समझ आएगा, with respect to x keeping t constant. T का जो टर्म दिख रहा है उसको कांस्टेंट मान लेना है। अच्छा सर, मतलब जो अंदर जो भी फंक्शन है उसको एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दीजिए और टी को कांस्टेंट मान लेना है, प्लस, सही है, और यहाँ पे जो भी dt है वो dt लिख दो, प्लस। आप पुराना लाइबनिज याद करो सिंगल वाला कि t replace by upper limit, तो यहाँ पे वही करेंगे, टी इज रिप्लेस बाई क्या, t is replace by x नहीं, टी इज रिप्लेस बाई क्या, upper limit f x g x, सही है, और minus sorry into upper limit का डिफ्रेंशिएशन। इसके बाद क्या करते थे, इंटू अपर लिमिट का क्या डिफ्रेंशिएशन, यहाँ क्या g dash x minus again t is replace by क्या लोअर लिमिट, तो एक्स टी की जगह लोअर लिमिट रखिए तो क्या हो जाएगा फाइव एक्स, और इंटू लोअर लिमिट का क्या डिफ्रेंशिएशन। इसको मैं बोलता हूँ डबल लाइबनिज, क्या बोलता हूँ डबल लाइबनिज, सही है, समझ में आया डबल लाइबनिज क्या होता है? मैं शब्दों में लिख रहा हूँ, ज्यादा अच्छे से आपको हो सकता है समझ में आए, डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, सही है। हाँ सर, तो कभी भी ऐसा रहा y is equal to क्या रहा आपका, सुनो ध्यान से, क्वेश्चन आसान है, क्वेश्चन तो एक लाइन में सेंटर करेगा, देखना ना, ये कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट कभी भी आ सकता है, तो कॉन्सेप्ट में थोड़ा समय तो लगेगा यार, कॉन्सेप्ट सीखो। ये क्या है, फाइव एक्स से कहाँ तक है, जी एक्स तक है, और अंदर सिंगल लैंग्वेज में अंदर में टी का फंक्शन होता था, लेकिन यहाँ पे एक्स और टी दोनों का फंक्शन है। क्या करना है सुनिए, ये इंटीग्रल को सेम रखिए, ऐसे मैं शब्दों में लिख दे रहा हूँ, फाइव एक्स से कहाँ तक, जी एक्स तक, और डिफ्रेंशिएट फंक्शन किसके रेस्पेक्ट में, विथ रिस्पेक्ट टू क्या, x, keeping t constant, keeping t constant, t को कांस्टेंट मानते हुए dt, और उसके बाद प्लस टी को रिप्लेस करना है किससे, अपर लिमिट से, और इंटू अपर लिमिट का डिफ्रेंशिएशन, इंटू क्या डिफ्रेंशिएशन किसका, डी बाई है ना, डी एक्स किसका, अपर लिमिट का, अच्छा, और माइनस, सही है, वही चीज को मैं समझा रहा हूं, हो सकता है आपको टफ लग रहा हो। टी इज रिप्लेस बाई क्या, लोअर लिमिट, और डिफ्रेंशिएशन किसका, डिफ्रेंशिएशन करना है अपने को लोअर लिमिट का, इसको बोलते हैं डबल लाइबनिज। क्या बोलते हैं इसको? डबल लाइबनिज। सही है, फिर से सुन लीजिए डबल लाइबनिज, आपको डर लग रहा होगा। क्या करना है, इंटीग्रल के अंदर घुस जाना है और जो फंक्शन है उसको एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देना है। घुस जाओ चुपचाप इंटीग्रल के अंदर में और एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो टी को कांस्टेंट मानते हुए। और फिर उसके बाद क्या बोला गया भाई साहब, उसके बाद ये बोला जा रहा है कि सुनिए ध्यान से कि टी रिप्लेस में क्या upper limit into d by d x of क्या upper limit minus t replace में क्या lower limit into d by d x of क्या लोअर लिमिट। बस कुछ नहीं है, सही है यहाँ तक? हाँ सर, तो डरने की कोई जरूरत नहीं है। चलिए क्वेश्चन पाइए। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन मैं लिख दे रहा हूँ। क्वेश्चन है एफ एक्स प्लस, सही है, जीरो से एक्स, जीरो से क्या एक्स, सही है, हाँ सर, और x minus t f dash t, x minus t f dash t d t, सही है, that is equal to e पे पावर टू एक्स और प्लस ई पे पावर क्या minus two x into cos two x. Double Leibniz एक कॉन्सेप्ट है, उसी कॉन्सेप्ट में थोड़ा समय लगा है, plus two x by a या टू बाई ए इंटू क्या एक्स, क्लियर हो? और तो आपको ये वैल्यू बताना है टू ए प्लस वन पे पावर फाइव इंटू क्या ए स्क्वायर। चलिए डरने की कोई जरूरत नहीं है, सुनो ध्यान से। चलिए डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, differentiate both side with respect to क्या एक्स, एक्स के रिस्पेक्ट में। यहाँ क्या हो जाएगा रे, यहाँ हो जाएगा एफ डैश एक्स और यहाँ डबल लाइबनिज लगाएँगे, डबल लाइबनिज लगाएँगे तो यहाँ पे अंदर घुसना है और एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करना है यहाँ पे इंटीग्रल के अंदर में। तो जीरो से एक्स, एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन और टी को कांस्टेंट मानना है भैया, तो टी का जीरो हो जाएगा, ये one into f dash t, t constant रहेगा और प्लस, सुनना ध्यान से, अब उसके बाद टी रिप्लेस बाई क्या अपर लिमिट, तो टी के जगह पे एक्स रखो तो एक्स माइनस एक्स क्या हो जाएगा जीरो, अरे यार जीरो खत्म, डिफ्रेंशिएशन करने का कोई फायदा नहीं। माइनस टी रिप्लेस बाई क्या लोअर लिमिट, तो टी के जगह पर लोअर लिमिट रखोगे जीरो, तो एक्स माइनस जीरो और इंटू एफ डैश जीरो और जीरो का डिफ्रेंशिएशन जीरो। अरे यार ये तो साइलेंट हो गया है, आसान हो गया सर ये। हाँ सर, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है सर। अब सुनो ध्यान से, अब इधर डिफ्रेंशिएट कीजिए, ये बन गया भाई साहब क्या ई पे पावर टू एक्स का ई पे power two x into two और इसका क्या हो जाएगा ई पे पावर क्या माइनस टू एक्स इंटू क्या माइनस टू, माइनस को सामने लिख दिया हूँ, कोई दिक्कत नहीं है सर, सही है। और कॉस टू एक्स साइलेंट रहा।
ये साइलेंट रहा इसका डिफरेंशिएशन, अब इसको साइलेंट रखूँगा, किसको, ई पे पावर टू एक्स और माइनस ई पे पावर क्या, माइनस टू एक्स, सही है। और कॉस का क्या हो जाएगा sir, minus sine two x, सही है। अरे बोलो यार, कॉस का क्या हो जाएगा, माइनस साइन टू एक्स, और टू एक्स का क्या हो जाएगा सर, टू, सही है, हाँ सर। और टू बाई ए बाहर रहेगा, एक्स का वन हो जाएगा, तो हो जाएगा टू बाई ए, क्लियर हो, हाँ सर, देख लो भैया। खैर अब एक्स की वैल्यू जीरो पुट कर दीजिए, क्योंकि एफ डैश जीरो है अपने पास। Put x equals to zero, तो जीरो से जीरो ये तो गया, हटाओ इसको। अच्छा यहाँ ये भी गया, अरे ई पे पावर जीरो, ये वन इंटू टू, टू हो जाएगा, ये भी टू, ये गया, ये भी पूरा चल देगा। अच्छा यहाँ पे ये प्लस है ना यार, ये वाला, हाँ ठीक है प्लस था, ये भी पूरा चला गया, अरे यार ये पूरा चला गया यार, ये भी चला गया, साइन जीरो, साइन जीरो करने चल देगा। ये कितना बच जाएगा सर, ये बच जाएगा सर एफ डैश जीरो की वैल्यू कितना, टू बाई ए, और एफ डैश जीरो कितना है साहब, एक मिनट, एफ डैश जीरो कितना है सर, फोर है, देखो यहाँ पे है, हाँ सर, तो एफ डैश जीरो की वैल्यू रख देना अपने को फोर है यहाँ पे, सही है। तो एफ डैश जीरो आ गया अपना कितना, टू बाई ए, और एफ डैश जीरो की वैल्यू रख दीजिए फोर बराबर क्या, टू बाई ए, तो ए की वैल्यू कितना आ जाएगा रे, वन बाई टू। अपने को क्या चाहिए, अपने को चाहिए टू ए प्लस वन पे power five into A square, two A plus one पे पावर क्या फाइव इंटू क्या ए स्क्वायर। देखो भैया सुनो ध्यान से, अब यहाँ से टू ए कितना आ जाएगा, या यही निकाल लो, निकाल ही लियो ना, यहाँ रख दो, तो टू ए आ गया अपना वन, तो यहाँ रख दीजिए वन प्लस वन पे पावर फाइव और इंटू ए स्क्वायर मतलब क्या वन बाई फोर, टू पे power five thirty two into one by four, ये आंसर आ जाएगा एट। देख लो भाई सही है। बाकी देखिए समय थोड़ा सा लगा है सवाल पे, इसका कतई मतलब ये नहीं हुआ कि क्वेश्चन क्या है बड़ा है। डबल लाइबनिज यहाँ सिखाना था आपको, सीख लीजिए, कभी कभी पूछे गए हैं सवाल, जेई एडवांस भी पूछा है सवाल, सही है, हाँ सर। देख लो भैया, तो करेक्ट आंसर आपका आ जाएगा एट।